Welcome to Pankaj commerce classes. आप सभी बिहार शिक्षक भर्ती के 7th Phase के कॉमर्स एस्पिरेंट का हमारे चैनल पे स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं टॉपिक that is लेखांकन के सिद्धांत, Accounting Principles. तो आइए हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। देखिए, जो लेखांकन सिद्धांत हैं वो किन चीज़ों के लिए बने हुए हैं। हमारे जो अकाउंटिंग फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं ये यूज होते हैं कहाँ पर, ऑल ओवर इंडिया भी और अब्रॉड भी। तो कोशिश यही करी जाती है कि हर एक ऑर्गेनाइजेशन में, जैसे ऑर्गेनाइजेशन सिमिलर ऑर्गेनाइजेशंस में भी ये यूज होती है, प्लस अदर टाइप्स के ऑर्गेनाइजेशन में भी लेखांकन सिद्धांतों का यूज किया जाता है और फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का यूज किया जाता है। तो ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में एक रूपता रहे, जो भी इंडस्ट्रीज रहें वो एक दूसरे के फाइनेंशियल स्टेटमेंट को इजीली एक्सेस कर पाएँ, इनके लिए ही इन Accounting Principles का जन्म हुआ है। ठीक है, तो आइए जरा देखते हैं कि लेखांकन सैद्धांतिक आधार, थ्योरी बेस ऑफ अकाउंटिंग। देखिए, लेखांकन के सैद्धांतिक आधार में वे सभी सिद्धांत, अवधारणाएं, परिपाटियां, नियम एवं दिशा निर्देश सम्मिलित है जिन्हें लेखांकन प्रक्रिया में एक रूपता, कंसिस्टेंसी लाने के लिए एक लंबी अवधि के उपरांत विकास किया गया है। देखिए, एक लंबे टाइम के बाद में इस चीज़ को डिसाइड किया गया है कि जो भी बुक्स ऑफ अकाउंट्स, जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट हैं, वो फर्म टू फर्म एक जैसी फर्में जो भी अपनाती हैं वो कैसे उनकी यूनिफॉर्मिटी रहे, एक रूपता रहे, है ना। और लेखांकन विवरण विभिन्न पक्षकारों के सामने। अच्छा, एक चीज़ ये भी देखा गया जिससे कि लेखांकन सूचना उपयोग करने वालों के लिए इसकी उपयोगिता में वृद्धि हो, यूटिलिटी, यूटिलिटी में वृद्धि हो जाए, उनकी उपयोगिता में वृद्धि हो, जो लोग use, users of financial statement है उनकी, उनके लिए ज़्यादा यूजफुल हो सके। लेखांकन विवरण विभिन्न पक्षकारों के सामने व्यवसाय की लाभप्रदता और सक्षमता को प्रकट करते हैं। अतः ये आवश्यक है कि ये विवरण एक प्रमापित भाषा और निश्चित नियमों के आधार पर बनाए जाएं। ये नियम प्रायः लेखांकन के सर्वमान्य सिद्धांत, generally accepted accounting principle GAAP बोलते हैं इसको। ठीक है, तो एक बात यहाँ पे कही गई है कि प्रमापित भाषा, देखिए प्रमापित भाषा का मतलब ये होता है कि एक स्टैंडर्ड लैंग्वेज होनी चाहिए। जैसे कि हर एक का एक स्टैंडर्ड लैंग्वेज है, इंग्लिश लैंग्वेज है, हिंदी लैंग्वेज, जिसमें हम लोग एक दूसरे से कन्वे कर पाते हैं। तो जो ये Accounting Principles हैं, जो ये एक अकाउंटिंग लैंग्वेज है, ये भी एक जैसी होनी चाहिए, जिससे क्या हो जाए कि एक यूजर्स को दूसरे यूजर के, यानी कि दूसरे के फाइनेंशियल स्टेटमेंट जब भी यूज करे वो, तो उसको आसानी समझ में आए। इसीलिए कहते हैं accounting is the language of business. Accounting यानी कि लेखांकन क्या है, व्यापार की परिभाषा है, व्यापार की भाषा। जैसे हमारी आपकी लैंग्वेज क्या है, इंग्लिश और हिंदी, इसी तरह से इनकी व्यापार की भाषा क्या है, अकाउंटिंग। और निश्चित नियमों आधार पर बनाए जाए। ये प्रायः नियम लेखांकन के सर्वमान्य सिद्धांत है। ये क्या होते हैं, जनरली एक्सेप्टेड Accounting Principles होते हैं। इनको ये सर्वमान्य होते हैं, सभी लोग इसको एक्सेप्ट करते हैं। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि अकाउंटिंग Theory base of accounting consist of principle, concept, conventions, rules and guidelines developed over a period of time to bring uniformity and consistency to the process of accounting in order to enhance its utility to various users of accounting information. अब देखिए किन किन चीज़ों से मिले हुए हैं, प्रिंसिपल्स भी हैं, कॉन्सेप्ट हैं, कन्वेंशंस है, rules and guidelines developed over a period of time. एक लंबे समय में जो भी प्रिंसिपल, कॉन्सेप्ट, कन्वेंशंस, रूल्स और गाइडलाइंस डेवलप हुई है उन सभी का इसमें समावेश किया गया, इंक्लूड किया गया है। ठीक है, किस बात के लिए? कि uniformity and consistency to the process of accounting in order to enhance its utility, की इनकी यूटिलिटी को बढ़ाया जा सके। तो आइए हम पढ़ते हैं लेखांकन सिद्धांतों की प्रकृति अथवा विशेषताएं। लेखांकन सिद्धांत ऐसे मार्गदर्शक अथवा एक समान यूनिफॉर्म है जिनका विकास लेखांकन सूचनाओं में एकरूपता लाने और इन्हें आसानी से समझने योग्य बनाने के लिए किया गया है। इसका जो ये लेखांकन सिद्धांत, इनका मूलभूत, इनके जो आ, इनका जो इम्पोर्टेंस है वो सिर्फ इनका ऑब्जेक्टिव्स जो है वो सिर्फ इसीलिए है कि जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट है यूनिफॉर्म हो, एक रूपता हो उनमें, जिससे कि ये आसानी से समझा जा सके। Accounting principles are uniform set of rules are guidelines developed to ensure uniformity and easy understanding of the accounting information. Next है लेखांकन सिद्धांत मानवकृत है। ये क्या है? मैन मेड है। यहाँ से देखिए, अब ऐसे क्वेश्चन पैराग्राफ से पूछे जाते हैं कि लेखांकन सिद्धांत क्या है, तो आप क्या बताएंगे? मानवकृत हैं, जो कि अनुभव एवं तर्क के आधार पर बनाए गए हैं, क्योंकि इन्हें प्रयोगशाला में टेस्ट नहीं किया जा सकता है। अतः ये भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र एवं अन्य प्राकृतिक विज्ञानों के सिद्धांतों की भांति सर्वमान्य रूप से स्वीकृति नहीं किए जाते हैं। इसका मतलब यह है कि Accounting Principles मैन मेड नहीं है, are derived from experience and reason. ये क्या है? बार बार के एक्सपीरियंस और रीजन से ही लाए गए हैं, डिराइव किए गए हैं। They are not laboratory tested. जैसे साइंस होता है तो साइंस पूरी तरह से लेबोरेटरी टेस्टेड होता है, तो अकाउंटिंग के प्रिंसिपल्स हैं ये लेबोरेटरी टेस्टेड नहीं है, and hence they lack universal applicability को लैक करते हैं, है ना, जैसे कि बाकी के आप सब्जेक्ट्स में या आप साइंस में देखते हैं। नेक्स्ट है लेखांकन सिद्धांत स्थिर नहीं है, है ना, स्टैटिक नहीं है, और व्यावसायिक कार्यविधियों, सरकारी नीतियों, प्रयोगकर्ताओं की बदलती हुई आवश्यकताओं के साथ इनमें समय समय पर लेखांकन सूचना परिवर्तित होता ही रहेगा। क्या होता है कि जो भी जैसे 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 यूजर्स अपने लिए इनको यूज करते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में Accounting Principles को, तो ये फ्लेक्सिबल होते हैं, इनको चेंज भी किया जाता है। ये कोई रिजिड नहीं है कि एक जैसा फिक्स हो गया है तो फिक्स ही रहेगा ना। Accounting principles are not rigid but flexible, they are bound to change with the passage of time in response to change in business practices.
Government policies and needs of the users of accounting information. अब देखिए इनकी आवश्यकता क्या हुई, लेखांकन सिद्धांतों की आवश्यकता क्या हुई, नीड ऑफ Accounting Principles किन के लिए आवश्यकता है, लेखांकन सूचनाओं के इनके आंतरिक एवं बाह्य उपयोगकर्ताओं के लिए उपयोगी होने के लिए आवश्यक है कि ये सूचनाएं विश्वसनीय भी हों और कंपरेबल हो। देखिए विश्वसनीयता किन की होनी चाहिए, जो भी अकाउंटिंग जो फाइनेंशियल यूजर्स, अब इनके उपयोगकर्ता कौन है, बाह्य उपयोगकर्ता भी हैं और आंतरिक उपयोगकर्ता हैं। बाहर में कौन कौन से हैं, जैसे क्रेडिटर्स हो गई, बैंक हो गया, गवर्नमेंट हो गया, जो भी पोटेंशियल इन्वेस्टर्स, ये सब बाह्य हैं। इंटरनल में कौन हो, ओनर्स हो गया, मैनेजर्स, मैनेजमेंट हो गया और एम्प्लॉयज हो गए, ये सब क्या है, आंतरिक उपयोगकर्ता है। तो इनके लिए ही ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट के यूजर जिनको बोलते हैं स्टेक होल्डर, इन्हीं का हित होता है इसमें। और स्टेक होल्डर्स के लिए ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऐसे होने चाहिए जिनको वो साल दर साल यूज कर सके, उनसे वो, उनके लिए वो कंपरेबल हो, तुलनात्मक भी होने चाहिए। तुलनात्मक कैसे होने चाहिए, एक फर्म से दूसरे फर्म में तुलना कर सके और दूसरी बात अपने ही फर्म की पिछले साल से और इस साल में तुलना कर सके, कंपरेबल होना चाहिए। ठीक है, तो लेखांकन के सिद्धांत के प्रकार देखिए क्या है, काइंड्स ऑफ Accounting Principles. लेखांकन के सिद्धांतों के अनेक नाम हैं, जैसे मान्यताएं, परिपाटियां, अवधारणाएं और मत स्वीकृत तथा तथ्य आदि। तो लेखांकन सिद्धांतों को मुख्यतः दो भागों में बांटा गया है। कैसे, लेखांकन की अवधारणाएं या मान्यताएं। मान्यताएं क्या होता है, एजम्पशन, मतलब जिनको हमने मान लिया। जैसे हम ये मानते हैं कि बादल है तो बारिश होगी, इसी तरह से हमने ये माना है, कुछ चीज़ों को लिए हमने मान लिया, मान्यताएं हैं हमारी। और दूसरा क्या, लेखांकन परिपाटियां। और ये कन्वेंशंस है कुछ जिनको आप ट्रेडिशंस के फॉर्म में यूज करते हैं, तो कुछ कन्वेंशंस, तो दो चीज़ें यहाँ पर हैं कि लेखांकन अवधारणाएं और ये लेखांकन परिपाटियां। तो काइंड्स ऑफ Accounting Principles में accounting principles are described by various terms such as assumptions, conventions, concept, doctrines, postulates etcetera. These principles can be classified two mainly categories, accounting concept और एजम्पशंस और अकाउंटिंग कन्वेंशंस। तो आइए हम इसके बारे में स्टडी करते हैं। देखिए लेखांकन अवधारणा या मान्यताएं क्या होते हैं। लेखांकन की भाषा को सभी व्यक्तियों को एक जैसा अर्थ प्रदान करने वाली बनाने के लिए अधिकांश लेखापाल बहुत सी अवधारणाओं पर सहमत हो गए हैं। तो क्या होता है कि ज़्यादातर जो भी अकाउंटेंट है वो सब क्या करते हैं, एक ही चीज़ के लिए एग्री कर जाते हैं, क्योंकि उनके लिए भी ये एक्सेप्टेबल है और यूनिफॉर्मिटी के चलते ये एक दूसरे के लिए क्या हो जाता है कि अंडरस्टैंडेबिलिटी इसकी बढ़ जाती है, समझदारी उसकी, वो सब एक दूसरे के स्टेटमेंट्स को समझ भी सकते हैं। तो लेखांकन अवधारणा ये अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट और एजम्पशंस कहे जाते हैं। ठीक है, इसमें देखिए पहला क्या है, व्यवसाय की चालू स्थिति की अवधारणा लेखांकन के सिद्धांत। क्या होता है, गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट। तो देखिए ये जो कॉन्सेप्ट हैं जो दिए गए ना, जिनके लिए सारे अकाउंटेंट का मत एक है, तो ये कौन-कौन से कॉन्सेप्ट हैं उनको हम वन बाय वन स्टडी करेंगे। आप देख रहे हैं फर्स्ट हमारा कौन सा है कि गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट है। इस अवधार ये व्यवसाय की चालू स्थिति की अवधारणा का लेखांकन सिद्धांत। देखिए क्या होता है कि जो भी ये अकाउंट, ये कॉन्सेप्ट, इस कॉन्सेप्ट के तहत ये माना जाता है कि जो व्यापार चल रहा है वो फ्यूचर में चलता रहेगा, क्योंकि व्यापार जो चलता है तो वो एक छोटे यानी कम समय के लिए नहीं होता है। वो यहाँ पर मान के चलते हैं कि लंबे वक्त तक में हम इसको कन्वे करेंगे, चलाते रहेंगे। तो ये कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि इस कॉन्सेप्ट तहत ये मान लिया गया कि व्यवसाय भविष्य में दीर्घकाल तक चलता रहेगा और व्यवसाय की पुस्तकों में लेन देनों का लेखांकन ये मानकर किया जाता है कि ये व्यवसाय निरंतर चलता रहेगा। ठीक है, गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट। दूसरा, एकरूपता की अवधारणा, यूनिफॉर्मिटी, जिसको हम डिस्कस कर चुके हैं पहले ही, कि इस अवधारणा के अनुसार व्यावसायिक संस्था में लेखे करते समय प्रतिवर्ष एक जैसी लेखांकन पद्धतियों का प्रयोग किया जाना चाहिए, जिससे कि किसी व्यवसाय के विभिन्न वर्षों के लाभ हानि व स्थिति विवरण की आपस में तुलना करके प्रबंध ठीक निष्कर्ष निकाल सकें। इनका मतलब है कि जो भी जैसे कैश बेसिस कर रहे हैं या एक्रूअल बेसिस कर रहे हैं या कोई ऐसा पर्टिकुलर मेथड यूज कर रहे हैं जिसमें कि डेप्रिसिएशन के मेथड्स हैं, तो एकरूपता रहनी चाहिए, उनमें कंसिस्टेंसी रहनी चाहिए, उनको चेंज ना करें जल्दी से जब तक कि बहुत ज़्यादा आवश्यक ना हो। तो कंसिस्टेंसी कॉन्सेप्ट ये कहता है कि अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, जिनमें कि जैसे हमने कहा कि डेप्रिसिएशन का मेथड है, पहले आप स्ट्रेट लाइन मेथड, सीधी रेखा पद्धति यूज करते थे और उसके बाद आप क्रमागत ह्रास पद्धति पे आना चाहते हैं, रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड पे आना चाहते हैं, तो उसके लिए रीजंस होने चाहिए। पहला, पहला क्या है कि कहते हैं कि अगर ऐसा लगता है मैनेजमेंट को कि चेंज कर देने से रूल रेगुलेशन और मैनेजमेंट को फायदा होगा, प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ जाएगी, लाभदायकता बढ़ जाएगी, तो पहला रीजन हो सकता है। दूसरा रीजन क्या हो सकता है कि अगर कोई स्टेटरी यानी वैधानिक दबाव है, यानी कि वैधानिक रिक्वायरमेंट है, जरूरत है, आवश्यकता है, तो ऐसी कंडीशन में भी उनको चेंज करना पड़ेगा, नहीं तो वो चेंज ना करें। फिर है उपार्जन की अवधारणा। देखिए यह तीसरा कॉन्सेप्ट है, लेखांकन में लेन देनों के लेखांकन के लिए उपार्जन आधार एक्रूअल बेसिस का प्रयोग किया जाता है। दो तरह से होता है। देखिए, एक तो कैश बेसिस होता है। कैश बेसिस क्या होता है कि नगद पे ही लिखते हैं जनरली, और नगद पे जब पेमेंट करते हैं या नगद में रिसिप्ट करते हैं, दो को लिखते हैं। क्या होता है कि जैसे ऐसे कुछ संस्थान हैं, कुछ ऐसे इंस्टीट्यूट्स हैं जो कि नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन के अंदर में देखते हैं, या कुछ डॉक्टर्स, लॉयर्स इस तरह की चीज़ों को, इन तरह के अकाउंट्स को प्रिपेयर करते हैं जिनमें कि रिसिप्ट एंड पेमेंट बेसिस पे करते हैं, ठीक है, तो वहाँ कैश बेसिस होता है। लेकिन एक्रूअल बेसिस पे क्या होता है कि जब हम अकाउंटिंग में जो चीज़ें जैसे एक्सपेंसेज हैं, भले ही उनको हमने एक्सपेंसेज हो गए हैं लेकिन अभी देना बाकी है, है साल इसी के खर्चे, यानी कि और ऐसी कोई इनकम्स है जो कि इनकम हो गई लेकिन अभी प्राप्त नहीं होती, इसको बोलते हैं अक्रूअल बेसिस। इसको बोलते हैं अक्रूअल यानी कि उपार्जन, अर्जन, अर्जित बेसिस इसी को बोलते हैं, ठीक है। तो जब कभी आपको ऐसा मतलब अकाउंटिंग में, आजकल की अकाउंटिंग में क्या होता है कि अक्रूअल बेसिस पर अकाउंटिंग की जाती है और आप यूं कह सकते हैं कि हाइब्रिड बेसिस पर अकाउंटिंग करीजिए। हाइब्रिड बेसिस का मतलब हो गया कि कैश बेसिस को भी अडॉप्ट करते हैं और एक्रूअल बेसिस को भी अडॉप्ट करते हैं। तो ये था एक्रूअल कॉन्सेप्ट, उपार्जन की अवधारणा। फिर व्यवसाय के अस्तित्व की अवधारणा। अवधारणा के अनुसार व्यावसायिक संस्था को एक पृथक और स्वतंत्र इकाई माना जाता है। आपने देखा है कि बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट जिसको बोलते हैं, तो बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट में क्या होता है कि हम इसको बिजनेस को और उसके मालिक को दोनों को अलग अलग मानते हैं। हम प्रूव करते हैं यहाँ कहाँ पे ऐसा होता है। देखिए आपने देखा होगा व्यापार में बिजनेस के अंदर में जो कैपिटल मालिक लगाता है तो उस पर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। तो बिजनेस क्या कहता है कि जैसे हम बाहर से लोन लाते हैं, बाहर से लाते हैं लोन, बैंक से लोन लाते हैं, क्रेडिटर से लोन लाते हैं, इसी तरह मेरे मालिक ने भी मुझे क्या दिया है, लोन ही दिया है और इस पर चुकाना फर्ज मेरा बनता है इंटरेस्ट। तो इसीलिए देखिए इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दिया था ये मान करके कि व्यापार और उसका मालिक दो अलग अलग बातें हैं। तो ये हो गया business entity concept. Next is मुद्रा माप की अवधारणा। मुद्रा माप यानी कि कोई भी ऐसी चीज़ अकाउंटिंग में तभी कंसीडर की जाती है जिनको मनी में मेजर कर सकते हैं। अगर मनी में मेजर नहीं कर सकते तो उनको हम नहीं लिखते हैं। फॉर एग्जांपल आप देख लीजिए, पहला एग्जांपल है कि अगर हम नंबर ऑफ चेयर्स परचेज करके लाते हैं या टेबल्स परचेज करके लाते हैं और उनकी अगर कुछ फिक्स वैल्यू है, कोई वैल्यू, तब तो हम रिकॉर्ड करते हैं फाइनेंशियल टर्म्स में, नहीं तो नहीं रिकॉर्ड करते हैं। और इसी तरह से आप देखिए कि जब भी कोई एम्प्लॉय है उसको आप सैलरी देते हो तो फाइनेंशियल टर्म्स में है, मॉनेटरी टर्म्स में तो उसको लिखते हैं, लेकिन वही एम्प्लॉय के अंदर क्या गुणवत्ता, उसके अंदर क्या खूबी है या कोई उसके अंदर कोई डिमेरिट्स हैं तो उनको हम कभी रिकॉर्ड नहीं करते हैं। वो एम्प्लॉय कितना मेहनती है उस चीज़ को हम कहीं पर रिकॉर्ड नहीं करते। हम क्या करते हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट मॉनेटरी टर्म्स में हम उन्हें रिकॉर्ड करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है लेखा अवधि की अवधारणा। देखिए जनरली क्या होता है, जो कैलेंडर ईयर है, कैलेंडर ईयर के हिसाब से लेखा अवधि की अवधारणा के मतलब कि वैसे तो देखिए बिजनेस चल रहा है तो बिजनेस चलता ही रहेगा लंबे समय तक, लेकिन इसके अंदर में हम कोई ऐसा तो है नहीं कि जब बिजनेस बंद होगा तब जा कर के प्रॉफिट निकालेंगे। तो इसके लिए क्या किया गया कि साल भर की अवधि, यानी कि अगर कैलेंडर ईयर की बात करें तो एक जनवरी से स्टार्ट होता है इकतीस दिसंबर तक, और अगर फाइनेंशियल ईयर की बात करें तो एक अप्रैल से शुरू होता है और इकतीस मार्च तक का जाता है। तो ये बारह महीने का जो पीरियड है इसके लिए हम अकाउंटिंग करते हैं और ये लेखा अवधि की अवधारणा इसे कहते हैं ट्वेल्व मंथ्स के पीरियड को।
नेक्स्ट है लागत अवधारणा अथवा ऐतिहासिक लागत अवधारणा। देखिए जो भी हमारे यहाँ असेट्स परचेज करे जाते हैं, आपने नोटिस करा होगा बैलेंस शीट के अंदर में जो भी बिल्डिंग, मशीनरी, लैंड जो कुछ भी है उनको हम कॉस्ट बेसिस पे जिन पर परचेज करके लाते हैं उसी पर रिकॉर्ड करते हैं और डेप्रिसिएशन उसी चार्ज करते हैं। ठीक है, ये एक तरह से लिमिटेशंस भी कही जाती है अकाउंटिंग की कि भाई देखिए मार्केट वैल्यू तो चेंज होती रहती है, तो मार्केट वैल्यू तो कुछ और हो गई है, लेकिन इसके बावजूद भी जो भी अमाउंट हम रिकॉर्ड करते हैं वो हिस्टोरिकल बेसिस पे करते हैं, ऐतिहासिक लागत के बेसिस पे करते हैं। तो देखिए जरा इस सिद्धांत के अनुसार किसी संपत्ति का पुस्तकों में प्राय उसी मूल्य पर लेखा किया जाता है जिस मूल्य पर वो खरीदी गई थी। यह लागत भविष्य में उस संपत्ति के संबंध में किए गए सभी लेखांकन व्यवहारों का आधार बन जाती है। मतलब कि ये जो जिस पर भी खरीदी गई है तो जब आगे की अकाउंटिंग जो होती है तो उसी वैल्यू को हम एडॉप्ट कर लेते हैं, हम आगे की कोई मार्केट वैल्यू वगैरह नहीं लेते हैं। और दो पहलू अवधारणा जिसे डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट कहते हैं। ये देखिएगा डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट क्या होता है कि हम जब भी कोई ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करते हैं तो वो डबल एंट्री सिस्टम के हिसाब से क्या होता है, दो बुक्स में अफेक्ट, अफेक्ट करता है, दो अकाउंट्स को अफेक्ट करता है। जैसे हमने cash account debit to sales लिखा तो एक तो वो कैश में जाता है, दूसरा सेल्स में जाता है, तो इसका मतलब कि एक डेबिट और एक क्रेडिट दोनों पहलू को ये प्रभावित करता है, तो दो अकाउंट पे अफेक्ट करता है, इसीलिए हम इसे डुअल एस्पेक्ट कहते हैं। नेक्स्ट है आगम निर्धारण की अवधारणा। ठीक है, आगम निर्धारण की अवधारणा यानी कि इसे कहते हैं, अ, रेवेन्यू रिकॉग्निशन रियलाइजेशन कॉन्सेप्ट। तो हमारे बिजनेस के अंदर में क्या होता है कि जब कभी हमें लगता है कि जो भी, अ, एक्सपेंसेस हो सकते हैं, लॉसेज हो सकते हैं, तो उनको तो हम रिकॉर्ड करते हैं, लेकिन जो इनकम होती है जब तक फिक्स नहीं होता है, जैसे कि अगर गुड्स को हमने डिलीवर नहीं कर दिया तब तक कहते हैं कि उसको रिकॉर्ड मत करिए, आपने इनकम नहीं करी है। जब आपने गुड्स डिलीवर्ड कर दिया है तो ऐसी कंडीशन में आप ये मान चलिए कि आपने इनकम कर लिया है। तो आइए जरा देखिए, व्यावसायिक लेन देनों के परिणाम स्वरूप जिन मदों से स्वामी की पूंजी में वृद्धि होती है उन्हें आगम कहते हैं। जैसे माल एवं सेवाओं के विक्रय से प्राप्त राशि को आगम कहते हैं। आगम निर्धारण की अवधारणा ये निश्चित करती है कि आगम की प्राप्ति किस समय हुई है, आगम किस अवधि में, अवधि से संबंधित है। मतलब कि जो भी रेवेन्यू है, रेवेन्यू कहीं से भी जो भी बिजनेस के अंदर में है उसी को ही, आ, ये रेवेन्यू रिकॉग्निशन या रियलाइजेशन कॉन्सेप्ट कहते हैं। नेक्स्ट है मिलान की अवधारणा, मैचिंग कॉन्सेप्ट। इस अवधारणा के तहत क्या है कि व्यवसाय में शुद्ध लाभों के निर्धारण के लिए अवधारणा बहुत महत्वपूर्ण है। आप देखते हो कि जो भी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट या आपका trading and profit and loss account बनाया जाता है वो इसी कॉन्सेप्ट के तहत बनाया जाता है। इस कॉन्सेप्ट में क्या कहते हैं कि एक साल के अंदर के जितने भी एक्सपेंसेज और एक साल की इनकम जितनी है उनको मैच करके हम नेट प्रॉफिट या नेट लॉस कैलकुलेट करते हैं। देखिए, this concept is very important for correct determination of net profit. According to this concept in determining the net profit from business operation, all costs which are applicable to revenue of the period should be charged against that revenue.
According for matching concept cost with revenue, first revenue should be recognized and then cost incurred for generating that revenue should be recognized. मतलब कहा गया कि पहले क्या है, पहले जो भी आपने लागत लगाई है, एक्सपेंसेस हैं, उनको आप देखिए और जो भी इनकम करिए और उन दोनों को मैच करिए और नेट प्रॉफिट और नेट लॉस के जो भी रिजल्ट्स हैं उनको फाइंड आउट करिए। फिर है निरपेक्षता की अवधारणा। निरपेक्षता की अवधारणा के तहत कहा गया कि जो लेखापाल यानी कि जो अकाउंटेंट है या जो भी प्रबंधक हैं उनको क्या होना चाहिए, जो भी बुक्स ऑफ अकाउंट्स हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट, उनके लिए पक्षपात नहीं होना चाहिए, अनबायस्ड रहना चाहिए। ठीक है, तो इस अवधारणा के अनुसार लेखांकन लेन देनों का निरपेक्ष रूप से लेखांकन करना चाहिए जो कि प्रबंधकों अथवा लेखपाल लेखापाल के व्यक्तिगत पक्षपात से प्रभावित न हो। ये तभी संभव है जब प्रत्येक लेन देन जांच करने योग्य प्रलेख, यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स का यूज होना चाहिए, सोर्स डॉक्यूमेंट्स का यूज होना चाहिए, वाउचर्स द्वारा प्रमाणित हो, जैसे कि कैश मेमो, बीजक, इनवाइस, विक्रय बिल, जमा पर्ची, पत्र व्यवहार, ठहराव आदि। इसका मतलब यह है कि अगर देखिए अकाउंटेंट जो भी है, अकाउंटेंट अकाउंटिंग कर रहा, अनबायस्ड होगा, लेकिन अनबायस्ड तब होगा जब इस बात को ऑडिटर के द्वारा ये प्रमाणित कर दिया जाए कि जो भी अकाउंटिंग करी गई है वो किसके बिहाफ पे हुई है, वाउचिंग उसकी हो चुकी है, सोर्स डॉक्यूमेंट से वो टैली कर रहे हैं पूरी तरह से। ठीक है, नेक्स्ट है लेखांकन परिपाटियां। अभी तक क्या पढ़ रहे थे आप? लेखांकन अवधारणाएं। और परिपाटियां क्या है, जिसे कन्वेंशंस बोलते हैं। कन्वेंशंस का मतलब क्या होता है कि एक लंबे समय से लंबे समय से एक प्रथा चली आ रही है जिनका हम पालन करते हैं, यानी कि अकाउंटेंट सारे सारे ऑर्गेनाइजेशंस पालन करते हैं उनका। एक लेखांकन परिपाटी को ऐसी परंपरा, कस्टम अथवा ऐसी प्रणाली प्रैक्टिस के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जिसे लेखाकारों द्वारा सर्वमान्य रूप से स्वीकृत किया जाता है अथवा सबकी सहमति से अपनाया जाता है। लेखांकन अवधारणाएं कॉन्सेप्ट लेखांकन परिपाटियों से भिन्न है। किस प्रकार भिन्न है देखिए जरा। मुख्य लेखांकन परिपाटियां निम्नलिखित, following are the main accounting conventions. पहला है पूर्ण प्रकटीकरण की परिपाटी, convention of full disclosure. Second, सारता की परिपाटी, कन्वेंशन ऑफ मटेरियल। तीसरा, सतर्कता की परिपाटी, convention of conservatism और प्रूडेंस। तो देखिए फर्स्ट क्या कहता है, पूर्ण प्रकटीकरण की परिपाटी, convention of full disclosure. Full disclosure का मतलब ये है कि देखिए फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ये कहा गया है कि जो भी अकाउंटेंट है वो उन्हें क्या करना चाहिए कि इन फाइनेंशियल स्टेटमेंट में सारा कुछ ही रिकॉर्ड करना चाहिए। फुल डिस्क्लोजर का मतलब कि पूरा जो भी ट्रांजैक्शन इवेंट्स जो कुछ भी है उनको सबको रिकॉर्ड करना चाहिए, कुछ भी इसमें से छुपाना नहीं चाहिए, क्योंकि ये किन के लिए होता है, इसका true and fair viewness show होना चाहिए। ठीक है, तो आप देखिए जरा कि व्यवसाय के वित्तीय मामलों से संबंधित सभी महत्वपूर्ण सूचनाएं पूर्ण रूप से प्रकट कर देनी चाहिए। दूसरे शब्दों में जो सूचनाएं वित्तीय विवरण प्रयोग करने वाले पक्षकारों जैसे स्वामियों, वर्तमान व भावी लेनदारों, विनियोजकों आदि के लिए महत्वपूर्ण, उनका पर्याप्त प्रकटीकरण होना चाहिए। This convention requires that all significant information relating to the economic affairs of the enterprise should be completely disclose. इनका मतलब यह है कि यहाँ पर कुछ भी तथ्यों को छुपाना नहीं चाहिए, पूरी तरह से ही डिस्क्लोज करना चाहिए। सेकंड क्या है, सारता की परिपाटी, मतलब कि कन्वेंशन ऑफ मटेरियलिटी। ये कन्वेंशन ऑफ मटेरियलिटी क्या होता है कि जो भी चीज़ें, जैसे कि ऐसा कोई भी कहते हैं कि कोई भी ऐसी चीज़ जो कि फाइनेंशियल यूजर्स के डिसीजन को चेंज कर दे, any item which can change the decision of the user of financial statement is known as materiality. मतलब कि हर वो बात जिससे कि डिसीजन यूजर्स का, फाइनेंशियल यूजर कौन, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट के यूजर्स हैं, उनका डिसीजन चेंज हो जाए। अब सोचिए जरा कैसे चेंज हो सकता है। जैसे कि अगर जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं और उस ऑर्गेनाइजेशन में पर्टिकुलर जिसके हैं, उस ऑर्गेनाइजेशन में लास्ट टाइम में एक बड़ा सा प्लांट उनका, अ, जिसमें आग लग गई, जल गया। अब ऐसा होने से क्या हो सकता है कि अगर इसको डिस्क्लोज नहीं किया गया, इस तथ्य को छुपाया गया है, तो फाइनेंशियल यूजर्स को पता नहीं चलेगा और वो इन्वेस्ट करेंगे, वो जो भी करना है करेंगे। लेकिन अगर ऐसा उनको डिस्क्लोज कर दिया गया, बता दिया गया, तो इससे क्या होगा कि हो सकता है कि उनके डिसीजन चेंज हो जाएं या हो सकता है डिसीजन चेंज ना भी हो। तो इसलिए कहा गया है कि मटेरियल कोई भी ऐसा आइटम जो कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट के यूजर के लिए ज़रूरी है उसको डिस्क्लोज करना होगा। तो ये होता है सारता की परिपाटी, ठीक है, इसमें कुछ भी छुपा नहीं सकते। ये परिपाटी पूर्ण प्रकटीकरण की परिपाटी का अपवाद है। इस प-, परिपाटी के अनुसार ऐसी मदें जो बिल्कुल महत्वहीन है और वित्तीय विवरणों का प्रयोग करने वालों के लिए असंगत, उन्हें प्रकट करने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन इसके साथ ये भी कहा गया कि अगर कोई चीज़ जरूरी नहीं है, जिनसे कोई फर्क नहीं पड़ता, तो उनको छिपा लीजिए, लेकिन जो भी मटेरियल आइटम है उनको आपको दिखाना ही पड़ेगा। नेक्स्ट है सतर्कता या रूढ़िवादिता की परिपाटी। तो इस सिद्धांत के अनुसार भविष्य में होने वाली समस्त संभावित हानियों के लेखे के लिए तो पहले से ही व्यवस्था कर ली जाती है, परंतु संभावित लाभों को छोड़ दिया जाता। देखिए, रूढ़िवादिता की परिपाटी का मतलब यह है कि अगर आपको लगता है कि कहीं से इनकम हो सकती है तो उसको आप रिकॉर्ड ना करिए जब तक कि वो अलग से मतलब एक्चुअल में इनकम हो ना जाए। लेकिन कहते हैं कि अगर आपको ऐसा लगता है कि कहीं पर लॉसेज हो सकते हैं, उनके लिए प्रोविजन, प्रावधान जरूर बने। तभी आप देखिए provision for tax, propose dividend, provision for doubtful debts और प्रोविजन फॉर डिस्काउंट, ऐसे प्रावधान बनाए जाते हैं, वो इसी परिपाटी के तहत ही बनाए जाते हैं। आप देख सकते हैं conventions of conservatism or prudence. According to this convention all anticipated losses should be recorded in the books of accounts, but all anticipated or unrealised gains should be ignored. In other words, conservatism is the policy of playing safe. Provision is made for all known liabilities and losses even though the amount cannot be determined with certainty.
तो देखिए ये हो गया आपका प्रूडेंस के तहत, जिसमें कि ये कहा गया कि एक्सपेंसेस और लॉसेज अगर आपके हैं, कोई तरह के आपको लगता है कि लॉसेज हो सकते हैं, तो उनके लिए तुरंत आप प्रावधान कर लीजिए, प्रोविजन बना लीजिए। लेकिन अगर इनकम जब तक की कंफर्म नहीं है तब तक आपको उनको लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब आएंगे हम लोग मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पे। आप देख सकते हैं कि हम लोगों ने जिन टॉपिक्स को कवर किया है उसके बाद में उन पर मल्टीपल क्वेश्चन करेंगे। तो देखिएगा, फर्स्ट है लेखांकन सिद्धांत, Accounting Principles आर किसके द्वारा बनाए गए? ऑप्शन देखिए, सरकार द्वारा बनाए गए, मनुष्य द्वारा बनाए गए और कानून द्वारा बनाए गए, और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा कि लेखांकन सिद्धांत मनुष्य के द्वारा बनाए गए हैं, B will be the right option. Next question आप देख सकते हैं, लेखांकन सिद्धांतों से आशय है Accounting Principles मीन। ऑप्शन देखिए ए, वो नियम जो लेखांकन व्यवहारों का लेखांकन करते समय अपनाए जाते हैं, the rules which are adopted while recording the accounting transaction. वो नियम जो लाभ हानि खाता बनाते समय अपनाते हैं, the rules which are adopted while preparing profit and loss account. C, वो नियम जो स्थिति विवरण बनाते समय अपनाते हैं, the rules which are while which are use while preparing balance sheet. और डी, वो नियम जो संचालकों की रिपोर्ट बनाते समय अपनाए जाते हैं। देखिए लेखांकन सिद्धांत क्या होते हैं ना, लेखांकन सिद्धांत में आप समझ चुके हैं कि जब भी बुक्स ऑफ अकाउंट प्रिपेयर करते हैं तो उस टाइम पे हम कुछ रूल्स का को फॉलो करते हैं, ठीक है। तो पहला इसका आंसर होगा ए, दैट इज वो नियम जो लेखांकन व्यवहारों को लेखांकन करते समय अपनाए जाते हैं। नेक्स्ट है लेखांकन सिद्धांतों के विभिन्न नाम हैं, various names of accounting principles. क्या क्या नाम है? पहला ए एजम्पशन यानी कि मान्यताएं, बी परिपाटियां कन्वेंशन, सी अवधारणाएं कॉन्सेप्ट, डी उपरोक्त सभी ऑल ऑफ द एबव। तो देखिए ये सभी ही, जैसे कि आपने देखा कि एजम्पशंस है, कन्वेंशन है, ये क्या होते हैं कि एक दूसरे पे जैसे कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट आ चुके हैं, फिर कन्वेंशंस हैं, फिर कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं जिनमें समय समय पर अपडेट भी किया जाता है। तो ये सभी ही लेखांकन सिद्धांत के नाम हैं। तो राइट आंसर इसका होगा D, that is all of the above. Next question देखिए, व्यवसाय के अस्तित्व की अवधारणा के अनुसार according to business entity concept. Option देखिए क्या है, व्यवसायिक संस्था को स्वामी से पृथक माना जाता है। अभी हम लोगों ने पढ़ा बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट मतलब व्यापार का मालिक और व्यापार दो अलग-अलग बातें हैं, उसी के तहत क्वेश्चन पूछा गया कि क्या कहते हैं। ए व्यवसायिक संस्था को स्वामी से पृथक माना जाता है या business is treated as a separate unit from its owner. B व्यवसायिक संस्था को स्वामी से पृथक नहीं माना जाता है, business is not treated as a separate unit from its owner. C स्वामी के व्यक्तिगत लेन देनों को व्यवसायिक लेन देनों से पृथक नहीं किया जाता है, personal transactions of owners are not distinguished from business transaction. और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं, नन ऑफ दीज। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा कि व्यवसाय के अस्तित्व की अवधारणा के अनुसार व्यवसाय, व्यवसायिक संस्था को स्वामी से पृथक माना जाता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा A, that is. Next question है, मुद्रा माप की अवधारणा के अनुसार लेखांकन में उन्हीं लेन देनों को लिखा था। अभी हम लोगों ने पढ़ा money measurement concept. Money measurement concept आपने क्या पढ़ा कि हर वो चीज़ जो कि जिसको हम मनी में मेजर कर सकते हैं सिर्फ हम उन्हीं को रिकॉर्ड करते हैं। कोई भी ऐसे क्वालिटेटिव चीज़ें हैं जो कि, अ, किसी भी एम्प्लॉय के या कहीं कुछ, वो ऐसी चीज़ें जो मॉनिटरी टर्म्स में नहीं है उनको हम रिकॉर्ड नहीं करते। ऑप्शन पढ़ लीजिए, जिन्हें मुद्रा में मापा जा सकता हो, which are capable of being expressed in terms of money, B जिन्हें मुद्रा में न मापा जा सकता हो, which can not be expressed in terms of money, C उपरोक्त दोनों प्रकार के व्यवहारों का, both of the above transaction, D उपरोक्त में से किसी का भी नहीं, नन ऑफ the above. तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा जिसे आप समझ चुके हैं अब तक में, वो है ए, दैट इज जिन्हें मुद्रा में मापा जा सकता हो, which are capable of being expressed in terms of money. Next question है, चालू स्थिति की अवधारणा के अनुसार, अभी हमने गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट बताया था, ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 16 होता है गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो चालू स्थिति की अवधारणा के अनुसार व्यवसाय चलेगा, इस पर going concern concept, business will continue to exist, कितने लंबे समय तक, तक चलेगा। ऑप्शन देखिए, सीमित समय तक चलेगा for a limited period, B 10 वर्ष तक चलेगा फॉर 10 ईयर, सी 25 वर्ष तक चलेगा फॉर 25 ईयर्स, डी भविष्य में दीर्घकाल तक चलेगा तो, अ, for a long period in the future. तो ये डिसाइड नहीं होता है कि कितना टाइम पीरियड के लिए है, ये कहते हैं कि भविष्य में दीर्घकाल तक चलेगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, D will be the right answer. Next question देखिए कि आयकर अधिनियम के अनुसार लेखांकन की अवधि होती है। हमने आपको बताया था कि हमारे पास दो तरह के ईयर हैं, जो है कैलेंडर ईयर और फाइनेंशियल ईयर। लेकिन याद रखिए जब इनकम टैक्स की बात आती है तो वहाँ पे हमेशा फाइनेंशियल ईयर ही यूज करा जाता है, जो साल शुरू होता है 1 अप्रैल से और ख़त्म होता है अगले साल की 31 मार्च को। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि 1 जनवरी 1 से 31 दिसंबर तक, बी है ऑप्शन 1 अप्रैल से 31 मार्च तक, सी ऑप्शन 1 जुलाई से 30 जून तक और डी है दिवाली से दिवाली तक। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है 1 अप्रैल से 31 मार्च तक, B will be the right answer. Next question है, लागत अवधारणा के अनुसार किसी संपत्ति का लेखा किया जाता है as per cost concept and asset is recorded in the books. देखिए हिस्टोरिकल कॉन्सेप्ट के तहत कहा गया कि जब भी जिस पर, जिस प्राइस पर गुड्स को परचेज करके लाते हैं तो उसी पर ही लिखा जाता है, ठीक है। तो कॉस्ट कॉन्सेप्ट तहत संपत्ति का लेखा, संपत्ति की बात यहाँ पर हो रही, किस पर किया जाता है, तो ऑप्शन देखिए बाजार मूल्य पर किया जाता है एट मार्केट वैल्यू, बी चालू मूल्य पर at going concern value, C उस मूल्य पर जिस मूल्य पर वो खरीदी गई थी at the price at which acquired, D समापन मूल्य पर एट लिक्विडेशन। तो देखिए हिस्टोरिकल कॉन्सेप्ट कहता है तो जिस मूल्य पर असेट को परचेज किया गया तो उसी पर उसकी को रिकॉर्ड किया था, C will be the right option. Next है द्विपहलू अवधारणा के अनुसार एज पर डुअल एस्पेक्ट, इनमें से कौन सा सही होगा। देखिए बैलेंस शीट के अंदर में आप देखते हो कि एक तरफ लायबिलिटीज होता है, दूसरी तरफ असेट होता है। लायबिलिटीज में कैपिटल प्लस लायबिलिटीज होती है, तो कैपिटल जो है वो इंटरनल लायबिलिटी होती है और एक्सटर्नल लायबिलिटी मानी जाती है बाकी की सारी लायबिलिटी, जैसे bank overdraft, creditors, bank loan, other तरह के जो भी लोन्स आप समझ सकते हैं। तो ये सब क्या होता है, ये लायबिलिटीज होता है। और असेट तो देखिए दोनों साइड का इक्वल होता है। तो इससे आप समझ सकते हो कि कैपिटल में जब लायबिलिटीज ऐड करते हैं तो बराबर होता है असेट के। ऑप्शन में देख लीजिए कि asset is equal to liabilities minus capital, संपत्तियां बराबर दायित्व माइनस पूंजी, बी संपत्ति इज इक्वल टू पूंजी माइनस दायित्व, asset is equal to capital minus liabilities, C है संपत्तियां बराबर दायित्व प्लस पूंजी, asset is equal to liabilities plus capital, और डी पूंजी बराबर संपत्तियां धन दायित्व, capital is equal to asset plus liabilities. तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा सी, क्योंकि संपत्तियां बराबर दायित्व प्लस पूंजी यानी कि asset is equal to liabilities plus capital होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लेखा अवधि की अवधारणा से आशय है। आपको मालूम है अकाउंटिंग पीरियड कॉन्सेप्ट क्या होता है, वो हमेशा ही बारह माह का होता है और बारह माह का ही लाभ और हानि गणना की जाती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए, दैट इज बारह माह का समय, पीरियड ऑफ ट्वेल्व मंथ्स। बाकी में ऑप्शन में देखिए बी सिक्स माह का समय है, अनिश्चित काल, प्रबंधकों द्वारा निश्चित गई नहीं, ये राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए, दैट इज ट्वेल्व माह का समय। नेक्स्ट है द्विपहलू अवधारणा के अनुसार लेन देनों के लेखांकन की विधि को कहा जाता है। According to dual aspect concept the system of recording transaction is called. Option देखिए दोहरा खाता प्रणाली, बी दोहरा लेखा प्रणाली, सी दोहरा पुस्तक प्रणाली और डी उपरोक्त सभी आल ऑफ the above. तो देखिए जो भी डबल जो भी रिकॉर्डिंग करते हैं, एक डेबिट पक्ष होता है, क्रेडिट पक्ष होता है, सारे ट्रांजैक्शंस को हम रिकॉर्ड करते हैं, इसको हम दोहरा लेखा प्रणाली के अंतर्गत करते हैं। That is option B double entry system. Next question देखिए, आगम निर्धारण की अवधि के अनुसार आगम की प्राप्ति उस समय मानी जाती है। As per revenue recognition concept revenue is deemed to be realised. Option देखिए, जब क्रेता से माल का आदेश प्राप्त होता है, when purchase order is received from the purchaser. Option B है जब क्रेता को माल की सुपुर्दगी दी जाती है, when goods are delivered to the purchaser. और फिर ऑप्शन सी है जब माल के स्वामित्व का हस्तांतरण क्रेता को हो जाता है, when the title of the goods has been transfer to the purchaser. और ऑप्शन डी है कि जब क्रेता से रोकड़ प्राप्त हो जाती है, when cash is received from the purchaser. तो देखिए रेवेन्यू रिकॉग्निशन कॉन्सेप्ट तहत क्या कहा गया कि जब भी माल की सुपुर्दगी क्रेता को कर दी जाएगी तब ऐसा मान लिया जाएगा कि बिजनेस ने प्रॉफिट यानी कि बिजनेस ने इनकम कर ली है। तो देखिए यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी, कि जब माल के स्वामित्व का हस्तांतरण क्रेता को हो जाता है, जैसे ही क्रेता को हस्तांतरित कर दिया जाएगा, उसका स्वामित्व का हस्तांतरण कर दिया गया है, तब वैसे ही ये मान लिया जाएगा कि उनको इनकम हो गई है और रिकॉग्नाइज कर दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि थर्टीन है, दैट इज लागत अवधारणा से आशय, कॉस्ट कॉन्सेप्ट का मतलब क्या है। ऑप्शन देखिएगा, ए माल का लागत मूल्य पर विक्रय, sale of goods at cost price, B माल का बाजार मूल्य पर विक्रय, sale of goods at market price, C माल का लागत जमा लागत के प्रतिशत पर विक्रय, sale of goods at cost plus percentage of cost, D संपत्ति का पुस्तकों में लागत मूल्य पर लेखांकन, recording of asset in the books at cost price. तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा कि आ, लागत अवधारणा से कॉस्ट कॉन्सेप्ट का मतलब है कि संपत्ति का पुस्तकों में लागत मूल्य पर लेखांकन, मतलब कि जो भी असेट्स परचेज करते हैं तो उनको हम किस पर रिकॉर्ड करते हैं, कॉस्ट पे ही तो रिकॉर्ड करते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी। फिर नेक्स्ट है कि निरपेक्षता की अवध अवधारणा के अनुसार, तो निरपेक्षता दैट इज ऑब्जेक्टिविटी कॉन्सेप्ट तहत कहा गया कि जो भी एक अकाउंटेंट है या प्रबंधक है उनको किसी का पक्ष नहीं लेना चाहिए, उनको निष्पक्ष होना चाहिए, उनको अनबायस्ड होना चाहिए। तो इसके तहत कहा गया ऑप्शन देखिए, प्रत्येक व्यवहार की जांच के लिए उचित प्रमाणक होने चाहिए, बी प्रत्येक रोकड़ जांच रोकड़ व्यवहार की जांच के लिए उचित प्रमाणक होने चाहिए, there should be proper voucher for checking every cash transaction. पहले वाले में कहा गया कि हर एक जांच के लिए उचित प्रमाणक हो, दूसरे वाले में सिर्फ कैश की बात कर रहे हैं, तीसरे वाले में लिखा है सिर्फ प्रत्येक क्रय व्यवहार विक्रय व्यवहार की जांच के लिए उचित प्रमाणक होने चाहिए, there should be proper vouchers for checking every purchase and sale of transaction. D है व्यवहारों की जांच के लिए प्रमाणकों की आवश्यकता नहीं है, there is no need of vouchers for checking of transaction. तो देखिए जो इसका राइट आंसर होगा वो क्या होगा कि निरपेक्षता की अवधारणा के अनुसार ये नहीं है कि हाँ कैश की परचेजेज हो या कुछ परचेज और सेल्स हो या असेट ही परचेज किया गया तब उनकी उनके लिए वाउचिंग होना चाहिए, प्रमाणक की आवश्यकता होती नहीं। इसके तहत कहा गया किसी भी तरह का ट्रांजैक्शन हो, किसी भी तरह का व्यवहार हो, इनके इनके पीछे कहीं ना कोई voucher slip, memo, cash memo जो कुछ भी है, कुछ ना कुछ ऐसा होना चाहिए जो प्रमाणक का काम करे। तो इसलिए ऑप्शन ए राइट आंसर है कि प्रत्येक व्यवहार की जांच के लिए उचित प्रमाणक होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है पूर्ण प्रकटीकरण की परिपाटी के अनुसार, according to convention of full disclosure. Option देखिए, ए व्यवसाय की सभी गुप्त बातें प्रकट कर देनी चाहिए, all secrets of the business must be disclose. B सभी महत्वपूर्ण सूचनाएं पूर्ण प्रकट रूप से प्रकट कर देनी चाहिए, all significant information should be completely disclose. C सभी खाते ईमानदारी से तैयार किए जाने चाहिए, all account should be maintain honestly. D सभी खाते शीघ्र तैयार किए जाने चाहिए, all account should be prepared quickly. तो देखिए यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा कि बी, दैट इज कहा गया है कि फुल डिस्क्लोजर कॉन्सेप्ट है, डिस्क्लोजर, फुल डिस्क्लोजर कॉन्सेप्ट के तहत कहा गया कि सभी महत्वपूर्ण सूचनाएं प्रकट कर देनी चाहिए। मतलब ऐसी कोई, आ, कोई भी ऐसी सूचना है जिससे कि decision of the financial user change हो सकता है, तो उनको उन तथ्यों को कभी भी नहीं छुपाया जाना चाहिए, उनको पूरी तरह से प्रकट कर देना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक रूपता की परिपाटी। जैसा कि हम बात कर चुके हैं, कंसिस्टेंसी का मतलब होता है कि साल दर साल जो भी एक बुक्स ऑफ अकाउंट्स है एक ही पद्धति से बनाए जा रहे हों, एक ही तरह की जो भी उसमें कॉन्सेप्ट यूज करे जा रहे हों, या जैसे कि हमने कहा था कि डेप्रिसिएशन है तो उसमें जो भी मेथड यूज कर रहे हैं वो मेथड से एक जैसे यूज किए जा रहे हों। तो ऑप्शन देखिए क्या लिखा हुआ कि एक रूपता की परिपाटी का अर्थ क्या, कन्वेंशन ऑफ कंसिस्टेंसी का मतलब क्या, किसी उद्योग की सभी फर्मों द्वारा एक जैसे लेखांकन सिद्धांतों एवं पद्धतियों का प्रयोग किया जाए। All the firms in the same industry should be use identical accounting principles and procedure. B है लेखांकन के सभी सिद्धांतों एवं पद्धतियों का प्रयोग किया जाए। All principles and procedures of accounting are utilise. C है प्रतिवर्ष लेखांकन सिद्धांत एवं पद्धतियां एक जैसी होनी चाहिए। Accounting principles and method should remain consistent from one year to year. और डी है उपरोक्त सभी। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या होगा, सी, दैट इज कि प्रतिवर्ष लेखांकन सिद्धांत एवं पद्धतियां एक जैसी रहनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है रूढ़िवादिता की परिपाटी लेखा करती है। Convention of conservative takes into account. Option देखिए भविष्य की सभी लाभ हानियां, लाभ और का हानियां का, all future profit and losses. B है भविष्य के सभी लाभों को परंतु हानियों का नहीं, a future all future profits and not losses. C है भविष्य की सभी हानियों का परंतु लाभों का नहीं, all future losses and not profits. और डी है भविष्य के न लाभों को न हानियों को। तो रूढ़िवादिता का जो कन्वेंशंस की बात करेंगे, कन्वेंशन ऑफ कंजर्वेटिज्म, इसके तहत किन चीज़ों को रिकॉर्ड किया जाता है, तो देखिए इन चीज इनके साथ में भविष्य के सभी हानियों को, ये क्या कहते हैं कन्वेंशंस, ये जो कन्वेंशंस ऑफ कंजर्वेटिज्म ये क्या कहते हैं कि जब आपको लगता है कि इनकम हो सकती है लेकिन इनकम नहीं हुई मत लिखिए, लेकिन अगर आपको लगता है कि एक्सपेंसेज या लॉसेज लॉसेज हो सकते हैं उनके लिए प्रोविजन बनाइए। तो देखिए लिखा है कि भविष्य की सभी हानियों का परंतु लाभों को नहीं लिखना है। राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी। नेक्स्ट है रूढ़िवादिता की परिपाटी के अनुसार अंतिम स्टॉक का मूल्यांकन किया जाता है। देखिए according to convention of conservative closing stock का वैल्यूएशन, तो क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यूएशन क्या किया जाता है, ऑप्शन देखिए कॉस्ट पे करा जाता है, बी प्राप्त मूल्य पर एट रियलाइजेबल वैल्यू, सी लागत मूल्य अथवा प्राप्त मूल्य में से जो कम है cost price or realisable value whichever is less, और डी कहा गया है वास्तविक मूल्य पर एट रियल वैल्यू। तो आपको मालूम है कि ये कॉस्ट प्राइस और नेट रियलाइजेबल वैल्यू जो दोनों में से कम हो उसी पर रिकॉर्ड करते हैं। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, C will be the right option. Next question देखिए, रूढ़िवादिता की परिपाटी के अनुसार according to convention of conservatism, option देखिए डूबत एवं संदिग्ध ऋणों के लिए आयोजन बनाया जाता है, provision is made for bad and doubtful debt. B है संपत्तियों पर ह्रास लगाया जाता है, depreciation is charge on assets. और सी है आदत्त व्ययों का लेखांकन किया था, recording is made out, made of outstanding expenses. D उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ द एबव। तो देखिए यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या होगा कि डूबत एवं संदिग्ध ऋणों के लिए आयोजन बनाया जाता है, ऐसा रूढ़िवादिता की परिपाटी के अनुसार करा जाता है कि जो भी आपको लगते हैं कि फ्यूचर में लॉसेस हो सकते हैं तो उनके लिए पहले से ही आप प्रोविज़न बना के रखें। ऑप्शन देखिए ट्वेंटी क्वेश्चन है, ये अवधारणा की व्यवसाय निकट भविष्य में बेचा अथवा बंद नहीं किया जाता है। अब हमने एक कॉन्सेप्ट आपको पढ़ाया है जिसके अंतर्गत ये कहा गया है कि बिजनेस फ्यूचर में चल रहा चलता ही रहेगा, वो बंद नहीं होगा। ऐसा किसके साथ होता है? गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट के तहत होता है। ऑप्शन देखिए लिखा है कि बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट व्यवसाय के अस्तित्व की अवधारणा के अनुसार ऐसा होता है, मुद्रा माप की अवधारणा मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट तहत, मिलान की अवधारणा मैचिंग कॉन्सेप्ट, और सी चालू स्थिति की अवधारणा गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट। तो आप पहचान सकते हैं यहाँ पर D will be the right answer. Next question है, किस अवधारणा के अनुसार व्यवसाय के स्वामी को भी व्यवसाय का लेनदार माना जाता है? According to which concept even the proprietor of the business is treated as creditor of the business. देखिए क्रॉस चेक किया गया क्वेश्चन, तो ये कहाँ पर है? ऐसा बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट के तहत कहा गया है कि व्यापार का मालिक और व्यापार दोनों अलग-अलग बातें हैं, एक नहीं है। एक एग्जाम्पल के तहत हमने आपको इसको बताया कि आप देखते हो कि व्यापार अपने मालिक को उनकी पूंजी पर, उनके दिए गए पूंजी पर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देता है। तो यही बात साबित करती है कि बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट तहत व्यापार और उसके मालिक को अलग-अलग माना गया। यहाँ पर सी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अवधारणा के अनुसार लेखों में गुणात्मक व्यवहारों का लेखा नहीं किया जाता है? Due to which concept qualitative transactions are not recorded in the books. Option देखिए, व्यवसाय के अस्तित्व की अवधारणा बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट, बी मुद्रा माप की अवधारणा मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट, सी ऐतिहासिक लागत अवधारणा हिस्टोरिकल कॉस्ट कॉन्सेप्ट, डी है द्विपहलू अवधारणा डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट। तो किस अवधारणा के अनुसार लेखों का गुणात्मक, मतलब कि आप देखते हो उसके अंदर में क्या होता है कि कोई भी उसकी मेरिट्स और डिमेरिट्स नहीं रिकॉर्ड करते। जैसा कि हमने कहा कि किसी मजदूर की मजदूरी, किसी एम्प्लॉय को सैलरी दी जाती है, वो एम्प्लॉय कितना ईमानदार, कितना कर्तव्यनिष्ठ, इसको कहीं पर रिकॉर्ड नहीं करते। और ये किस कॉन्सेप्ट के तहत करते हैं? ये बी कॉन्सेप्ट के तहत करते हैं, दैट इज कि मुद्रा माप की अवधारणा मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट के तहत ही ऐसा रिकॉर्ड किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, उपार्जन की अवधारणा आधारित है। उपार्जन का मतलब कि कमा लिया लेकिन पाया नहीं, और पा लिया लेकिन कमाया नहीं, है ना। उपार्जन का मतलब हो गया कि आपने अर्जित कर लिया है लेकिन अभी प्राप्त करना बाकी है। तो ऑप्शन देखिए, मिलान अवधारणा पर मैचिंग कॉन्सेप्ट, द्विपहलू अवधारणा पर डुअल एस्पेक्ट, सी है लागत अवधारणा पे कॉस्ट कॉन्सेप्ट, और डी चालू स्थिति की अवधारणा पर गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट पे। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी, दैट इज उपार्जन की अवधारणा आधारित accrual concept is based on B, that is द्विपहलू अवधारणा पर डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट पर ये आधारित है। अब देखिए 24 क्वेश्चन है कि लागत मूल्य अथवा प्राप्त मूल्य इन दोनों में से जो कम हो इस किसके लिए प्रयोग किया जाता है। कॉस्ट प्राइस और net realisable value whichever is less is used for the valuation. अब किसके लिए, चालू संपत्तियों के लिए या फिर अंतिम रहतिया के लिए, क्लोजिंग स्टॉक के लिए, सी स्थायी संपत्तियां फिक्स्ड असेट के लिए, या डी सभी संपत्तियों के लिए ऑल असेट्स। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या होगा कि ऐसा इस कॉन्सेप्ट को हम अंतिम रहतिया के लिए यूज करते हैं, कहते हैं कि इन्वेंट्री का वैल्यूएशन कॉस्ट और नेट रियलाइजेबल वैल्यू जो दोनों में से कम होता हम उस पर रिकॉर्ड करते हैं। और आज का हमारा ये जो लास्ट क्वेश्चन है कि निम्नांकित में से किसके अनुसार कोई व्यवसाय अनिश्चित काल तक चलता रहेगा, according to which of the following a business is considered to run for indefinite period. Option देखिए, अस्तित्व की अवधारणा बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट के तहत, बी मुद्रा माप की अवधारणा मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट, सी ऐतिहासिक लागत अवधारणा हिस्टोरिकल कॉस्ट कॉन्सेप्ट, डी चालू स्थिति की अवधारणा गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट। आप समझ चुके हैं सारे अवधारणा हम लोगों ने पढ़े, तो इसलिए हम बार बार उस चीज़ को डिस्कस नहीं कर रहे हैं। हम सीधे यहाँ पर बता रहे हैं कि ऐसा कि बिजनेस चल रहा है और अनिश्चित काल के लिए चलता रहेगा, ऐसा कहा गया है डी, यानी कि चालू स्थिति की अवधारणा में D will be the right answer, going concern concept. अब एक इंपॉर्टेंट बात कि जैसा कि आप देख रहे हो कि आपके एग्जाम्स आ चुके हैं, सारा चीज़ों का डिक्लेरेशन हो चुका है, तो हमारे यहाँ इंडिविजुअल बैचेज रन रनिंग में हैं। अगर आपको लगता है कि हमारे साथ तैयारी करना चाहिए तो आपको इसमें क्या-क्या मिलेगा, एक तो हमारा फुल कोर्स है और दूसरा टेस्ट सीरीज है। इसमें हमने टेस्ट सीरीज में और फुल कोर्स में भी टेस्ट सीरीज इंक्लूड करी गई है। ये क्वेश्चन कितने होंगे, 120 मार्क्स के, यानी 120 क्वेश्चन इंक्लूड किए जा रहे हैं अब नई टेस्ट सीरीज के तहत में, ठीक है। और ये 5 प्लस होंगे, यानी कि 5 का निश्चित है। और अगर हमें टाइम मिलता है कि हाँ एग्ज़ाम अगर टलते हैं, थोड़ा और आगे बढ़ जाता है एग्ज़ाम की डेट, तो इसमें ये 10 तक के जा सकते हैं, ठीक है। और बाकी के सारी डिटेल्स जैसे कि ऐप कैसे डाउनलोड करेंगे, तो ऐप का डाउनलोड करने का लिंक प्लस Course का लिंक, तीसरा लिंक होगा Test Series का लिंक और चौथा लिंक है Free Test का लिंक। आप Free Test भी दे करके देखिए कैसा आपको एक्सपीरियंस आ रही है, उसके बाद पर ये डिसाइड करें। Now it's time to discuss about the course. तो हमारे तीन कोर्सेज हैं जैसा कि आपको जो रिक्वायर्ड है कॉमर्स एस्पिरेंट्स के लिए। तो पहला कोर्स है हमारा Accountancy का। तो इस कोर्स में आप देख सकते हैं कि सारा कुछ, जैसा कि जो भी ऑनलाइन क्लासेज होंगी, live classes plus recorded videos plus इसमें जो पीडीएफ है सारी इन्वॉल्व कर जाएंगे स्टडी मटेरियल का। इसके साथ ही एमसीक्यूज का टेस्ट कराया जाएगा और इसके साथ ही जो सबसे वंडरफुल चीज़ है वो है Test Series इस कोर्स में ही इंक्लूड होगा। जो लोग सिर्फ आ, कोर्स नहीं परचेज करना चाहते हैं, उनकी तैयारी, उनको लगता है कि उनकी तैयारी हो चुकी, तो उनके लिए हमारा दूसरा ऑफर है जो कि Test Series का है। तो ये Accountancy का Test Series. तो ये दोनों कोर्सेज, पहला है कि Accountancy का फुल कोर्स है और दूसरा है कि Accountancy का Test Series है। अब हम बात करेंगे अपने दूसरे कोर्स के बारे में। सेकेंड कोर्स है हमारा जो कि Business Studies का है। इन द सेम वे कि सारा कुछ इंक्लूड किया जाएगा, जैसा कि आपसे हम पहले ही बता चुके हैं कि इसमें आ, आपका जो भी लाइव क्लासेज है, रिकॉर्डेड क्लासेज हैं और इसके साथ ही जो भी स्टडी मटेरियल क्लास में पढ़ाया जाता है उसका स्टडी मटेरियल इंक्लूड किया जाएगा। इसके साथ ही Test Series और ऑनलाइन एमसीक्यूज भी इंक्लूड किए जाएंगे, उसके पीडीएफ्स होंगे और इसी के साथ ही आप Business Studies का Test Series भी आप कर सकते हैं। जो लोग फुल कोर्स ले रहे हैं उसमें Test Series ऑलरेडी होगी। अगर आप खाली Test Series लेना चाहते हैं तो खाली Test Series भी ले सकते हैं। इसके बाद आप देख सकते हैं कि हमारा तीसरा कोर्स है जो कि Entrepreneurship का है। तो सेम here Entrepreneurship के साथ भी है कि आप इसका कोर्स परचेज कर सकते हैं और अगर कोर्स पे नहीं जाना चाह रहे हैं तो फिर आप जो है इसके साथ में Test Series भी ले सकते हैं। तो ये था हमारे कोर्सेज के रिगार्डिंग। ऐप कैसे डाउनलोड करेंगे तो ऐप के लिए बात करेंगे आगे, लेकिन इससे पढ़ने से पहले एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये है कि हमारे यहाँ पर आप सभी लोगों के लिए एक कूपन क्रिएट किया गया है और वो कूपन ऑफर है सुपर हंड्रेड का। तो ये सुपर हंड्रेड कूपन है जो कि 499 का है और इसको लगाने के बाद में इसको अप्लाई करके आप इस कोर्स को बाई कर सकते हैं। लेकिन देरी मत कीजिएगा क्योंकि ये सिर्फ ओनली 100 स्टूडेंट्स के लिए है। तो आइए हम डिस्कस करते हैं कि ऐप कैसे डाउनलोड करेंगे। हमारे ऐप को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आप जाएंगे Play Store पर। Play Store पर सर्च करेंगे Pankaj Commerce Classes और इस पर जाने के बाद में इसे आप इंस्टॉल करेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमने पहले से इसे इंस्टॉल कर रखा है, तो हम इसे ओपन कर लेंगे।
और फिर आपको नज़र आएगा होम टैब। होम टैब के पास में ही बैचेज का ऑप्शन और इसके बाद स्टोर का ऑप्शन। स्टोर पर आप स्क्रॉल करेंगे और आप देख पाएंगे सारे कोर्सेज जो कि BPSC के लिए हैं और इसमें Entrepreneurship, Business Studies, Business Studies के लिए टेस्ट सीरीज और इसके साथ ही Accountancy और Accountancy का टेस्ट सीरीज है। तो आप अपने अकॉर्डिंग जिस भी सब्जेक्ट में आपने अप्लाई किया है उसके अकॉर्डिंग आप इसे बाई कर सकते हैं। तो ये था हमारे कोर्स के रिगार्डिंग कि कोर्स कैसे परचेज करेंगे और ऐप कैसे डाउनलोड करेंगे। वीडियो देखने के लिए थैंक्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग।